सवाल अरबिंद पाल जी ने फूचा है फिजी स्क लाश्ट वहल्त का है पहला सवाल हैं का 75 किलोग्राम द्रमयान वाले लेक्टानों पर कुल कितना अबेस होगा तो यहां पर देखें द्रमयान कितनाãy 75 किलोग्राम इलेक्टान पर द्रमयान कितना होता 9.1 to the power 1-31 किलोग्र तो यहां पर यहन का मान रख देंगे 75 बटे 9.1 इंटू 10 टू दी पावर मैनस 31 इका मान हमें 1.6 इंटू 10 टू दी पावर मैनस 19 होता है अब हम लोग 75 और 16 का गुड़ा करेंगे तो कितना आएगा यहां 30 हो जाएगा यहां पर होले मैनस 31 और 12 बचेगा यहां पर यहांपर 10 यह वाला इसको दे देंगे तो यहां बचेगा 12 बटे 9.1 into 10 to the power 13 हो जाएगा और यह जब 10 मलों हटाएंगे तो पुना 0 बढ़ जाएगा तो जो हम लोग 120 को 91 से भाग देंगे तो यहां पर कितना आ जाएगा 91 कम 91 1.31 आ जाएगा यहां पर तो इनने लिखा आब इस 1.31 into 10 to the power 13 कूलाम अब हम लोग जो दूसरे प्रस्ण की तरफ इंक्या बढ़ते हैं इन्होंने दूसरा प्रस्ण की बूचा था कि एक धात के टुकड़े से कितने इलेक्टरान अटाये जाएगे कि उस पर एक माइक्रो कूलाम आबेस आ जाए यहां इलेक्टरानों की फिंक्या बूचा एक मान हमें याद होना चाहिए 1.6 इंटू 10 टू दी पाउर माले 19 कूलाम से कूलाम कैंतिल हो गया देखो माइनस का 19 उपर जाएगा तो प्लस का हो जाएगा 19 से 6 जाएंगे 13 बचेंगे फिर यहां ने क्या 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 दसमलों हटाया चलो इधर बता देता हूं देखो यहां प पाँच बटे आठ और दसकीघा तेरा बचे यहां पर तेरा में से एक जीरो इनको दे देगे तो बारा बचेंगे फिर आठ से भाग करेंगे तो आठ शंग अर्टालीफ दो बचेंगे दसमों लगाएंगे तो दो पांच बार चला जाएगा छेस्व माद दो पांद दसकी वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद